हाथ बस्तों मेरा नाम है देवरत नगरवाल आप देख रहे हैं इसे टेलीकॉम आपका चैनल और हम इसे की तरह सलूशन्स लाता रहूंगा और यह सलूशन्स इस बाल आया हूँ मैं एक वाइवन का यह कस्ट्रमर का सीधा मुबाइल मेरे हाथ में आया है और मेरे पास मैं है दूसरा यहां पर एक और वाइवन है इसमें डिस्प्ले consistently नहीं आ रहा है तो इसका भी वीडियो हम बनाएंगे ऊवर चैनल पर नहीं बीडियो के बाद अगला वीडियो देखने के लिए कि डिस्प्ले ग्राफिक्स पर क्तने व्लटेश बनते हैं कैसे काम करता है तो subscribe जर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह बताता हूं यहां पर बेसी कि इस पर माइक वर्क नहीं कर रहा है तो मैं आपको पहले साउंड सुनाता हूं कि आवाज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं तो बहुत से लोग बोलते हैं आपने स्पीकर नहीं लगाया होगा त आपको यहाप सुना कर दिखाता हूं यहां पर तो मैं आप पर speaker की volume आपको सुना कर दिखाता हूं यहां पर देखेगा कि आई कि आउप कि आपको speaker की व्याइभ सुनाएं देकर ही होगी यहां पर तो basically विसका मतलब है कि मेरी सॉट नच्छा ओके अब मैं पर साउंड रिकॉर्डिंग करता हूं देखें यहां पर तो यहां पर मेरा यहां पर जो डिकॉर्ड कर रहा हूं आप यहाँ पर मैं hello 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 देखे मैं कुछ sound record कर रहा हूँ hello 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 देखे पर यहाँ पर आप देखे होंगे आपको कुछ भी pulse यहाँ पर दिखाए नहीं दे रहे होंगे जो pulse यहाँ पर होते हैं frequency के जो हमारे आवाज के frequency होती है वो इसमा पर पल्स के रूप में उसको बताता है hello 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 देखे कुछ भी यहाँ पर रिकॉरड नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि यह पर यहाँ वाज को सूनें तो यहाँ परिसको करते हैं के second game ह हमने रिकॉर्ड किया है और यहाँ पर हमकर धरते हैं जैसे कुछ कुछ भी आवाज सुनाई नहीं दे रही है रिकॉर्डिंग चालू है इसका माइक वर्ट नहीं कर रहा है तो चलिए इसका माइक बनाते हैं और अर्रेडी दुकान किसी टेक्निशन्स आया है उसने माइक भी चेंज किया और उसने नीचे का जो आपका केबल होता है जो आपक प्रब्लम बोट से है तो जनरली नॉर्मल टेक्निशन जो यूट्यूब पर डिपेंड होते हैं वह सलूसन कब तक देखेंगे क्योंकि आइसी का नॉलेज होने के बाद आइसी निकालना लगाना से मुबाल रेपेरिंग नहीं होता है मुबाल रेपेरिंग होता है कंप्ली देखते हैं कि इसका हम कैसे ढूटे हैं बिना किसी डाइगराम के और बिसीकली इसका जो भी सप्लाई हमने ट्रेस किया वर्ट सप्लाई आपको हम यहां पर बताएंगे तो मैं यहां पर मुबाल अपना ओपन कर लिए अपना ने देखें मेरे मुबाल फॉन ऑपन कर लिया अपना उनला आप सुटेख पहले दोस्तों इसकी जो हमारा कनेक्टर है और मैं आपको नीचे का कलेक्टर दीकाता हूं आप द्कार कि माइक कहा लगा हुआ हुआ है एग मिन्ट वमकर तो कि देखां है यह यह जो हमारा माइक लगा हुआ है दोस्तों वह हमारा माइक यहां पर यह लगा हुआ है तो आप देख रहे हूँ कि कि यहां से कुछ supply line जा रही है जहां पर आपको test point मलब हलके से आपको point से दिखाए दे रहे होंगे सो बिसीकली माइक जो लगा है डारेटली इस Connector से होते हुए इस Cable जिसको इतक है कबल के आपकी इसको केबल करें इसक Tipp Key problem पर यहां ? पर कला है। तो मैं बात करूँ कटशिया के तो इस एक केबल में आपको देखेHHHH yak यह Connect पर आपको क्यूसा है तौब से चेक करते हैं यह हमारा यहां पर आपका चाल वीटीवी केबल करेक्टर पोलते हैं जिसे हमारा माइक आता है जिसमें माइक और हमारे स्पीकर और चार्डिंग की सप्लाई आती है तो चलिए थोड़ा सा इसका डागनम मनाते हैं कि यह मुबाइल आता है तो बीसकली स्करेक्टर की नहीं थो एक माइख की पिन future एक और मेन माइख की ईटीर वहता है यो माइख सब्सक्राइग करेंगे में पुड़ा माइख पढ़ाईंगे प्राइमरी सेकें। हर तरह का माइग और डारेट उसको स्केमेंटिक में कैसे पढ़ते हैं विदाउड और यह सब कुछ हम बताएंगे बट बेसिकली जो मेन हैं अभी क्या मार्केट में हर चीज जो स्केमेंटिक में उसे आप से वड़क नहीं होता है इसलिए डारेट सलूसन भी बताना बहुत हां जरना रजरेश होता है कि क्या एक एक्छुल है क्योंकि व Quite a big जो माइक मैं मैं सप्लई है और चांव चांट में लिया इणको आपको सप्लाई है यहां पर आपको जो कि आपको मिलता है लिएण से तो पॉइंट एड वोल्टेज के बीच में जब आप माइक को एक करते हैं और इसके बाद में यह माइक पॉजिटिटिड सप्लाई है ठीक है बिसिकली यह आपका आउपुट होता है जो आपनी वॉइस जैसे आप इसको देशते हो तो इस करेक्टर के पास में आपको यहां पर पहले में यहां दिखा देता हूं दो capacitors आपको लगे मिलेंगे बहुत सारी mobile में series में भी component लगे मिलते हैं coils देखने को मिलता है registers और उसके बाद ये main audio IC में जाता है दोस्तो और क्योंकि ये Qualcomm का mobile है और इसमें PM लगी हुई है, फिलाल इसका main audio IC का PM है इसका PM IC है उसके अंदर ये दो बॉलों के अंदर जा रहा है और उसमें भी आपको दो capacitor वहाँ पर देखने को मिलेंगे हलाकि इस mobile में काली एक capacitor लगा है एक आपका NF capacitor लगा हुआ है तो इसी के लिए अगर मैं यहां की बात करूँ तो जो ये capacitor लगा हुआ है एक आपका माइक बायस के जिस पर आपको voltage मिलेंगे 1.8 से 2.8 voltage जिसको हमने बोला कि ये एक तरह से हमारे active voltage है जब आप active करेंगे जो कि आपके आपकी power IC से जो कि audio IC से होते हुए आपके माइक पर जाएंगे और एक आपका output है ये आपका output होता है तो यह बिसीकली यहां और यहां लगे होगा है तो हमको क्या करना है हम सबसे पहले देखे अगर आपकी वास माइक का कोई सबी mobile phone आता है कि माइक काम नहीं कर रहा है अगर आपने माइक change कर दिया है आपने नीचे बोड चेंज कर दिया है आपने flex cable change कर दी है जिसको B2B cable कर तो उसके बाद भी माइक काम नहीं कर रहा है वोड़ पर आपे हैं तो आपको माइक के always सबसे पहले active voltage चेक करना है हमेसा दानक ना 99% सिर्फ इसी का काम रहता है अभी आपको full endless solution तो नहीं बताऊंगा क्लास में आएंगे endless बताएंगे कि कहां से कहां तर सुरू कैसे काम सब कुछ अभी फिलाल इस वीडियो में solution लेकर चाहिए आप अपने हमेसा active voltage चेक कीजिए और जो माइक बायस की supply पर आता है basically generally माइक बायस की supply पर एक रजिस्टर सीरीज में लगा होता है क्योंकि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि हम अभी से बीसी mobile की बात कर रहे हैं तो हम सबसे पहले यहां पर देखें यह जो आपको capacitor दिखाई दे रहे होंगे एक capacitor यह औ तो यहां पर देखें यह इसकी power IC है और यहां पर यह आपको यह जो capacitor दिखाई दे रहा होगा यह capacitor पर हम basically voltage चेक करेंगे यहां पर हम voltage चेक करेंगे माइक 22 के supply 1.8 2.8 एटिक करने के बाद और यहां पर जो capacitor एक आप देख रहे होंगे जो की नहीं लगा है और यह जहां पर ओपन है यह से रहा मतलब खाली से रहा है तो यहां पर basically यह एक एन्फ capacitor है जो की बताया गया है circuit के अंदर तो यहां पर आपकी माइक की positive supply आती है और यहां पर माइक की बायस जो की 2.1.8 2.8 तो हमको देखना है कि सबसे पहले हम पर reading आ रहे है कि नहीं आ रहे है तो हम पहल और रीडिन चेक कर लेता हूं तो यहां पर यह 00 बता है यहां पर देखें फाइव 27 ओम्स की रीडिंग यहां पर हमको मिल लगी है और उसके उपर जो हमको मिल लई है यहां पर रीडिंग हम हम चेक करेंगे यहां पर तो देखे उसके ऊपर हमारे को जो रीडिंग मिल लई है वो भी हम को यहां पर 560 के अप्रॉक्स मिले है जो की बिल्कुछ सही है में बार यहां पर दिखाना चाहता हूँ दिखाईए यहां पर बोड पर देखे जो हमारे को रीडिंग मिलनी चाहिए न वह 300 से 900 के बीच में मिलनी चाहिए तो अब हम यह बार पीछे भी चेक कर लेंगे कि हमको यहां पर र दूसरे हमने लगाया कि मायक बाइस की सप्लाई जो की बराबर रीडिंग आ रही है और यहां पर भी लगा के चेक करेंगे तो यहां पर हमको रीडिंग आ रही है कि नहीं आ रही है तो यहां पर भी हमको वही रीडिंग आ रही है तो हमारे यह वाली सप्लाई भी बिलकु तो आपने देखा कि रीडिंग तो आ रही है बड़ा वोल्टेज चेक करते हैं क्योंकि मैं डारेट वोल्टेज चेक करता है तो यहां वेव को भी होती सबसे पहले रीडिंग रीडिंग हमें बताता है कि सप्लाइएं जोड़ी हैं कि नहीं जोड़ी हैं अब एक्टिव करें यह देखाओ तो दीख हमने फोन यहां पर चालू कर लिया है हम माइक को एक्टिब करेंगे अब हमने इसको बूल्ड पर लिया है यह हमने इसको बूल्ड पर रख लिया है डीसी बूल्ड पर अब हमारा मंटिमेटर डीसी बॉल्ड पर है अब हम माइक को चालू करेंगे और माइक को चालू करके हमने बोला एक्टिब वोल्टेज कितना आना चाहिए 1.8 या 2.8 के अंदर बेसिकली 2.8 के ऊपर नहीं आता है 2.9 मैप्सिमम है तो यहां पर हम बात करेंगे यह चुरूएंगे साथ इसको बाइपास का सकते हैं बिल्कुल नहीं का सकते हैं यह वोल्टेज औरियो से आना चाहिए और तो देखें यहां पर हमारा फोन चालू हो गया है अब हम यहां पर हमारा रिकॉड़र चालू करेंगे और देखें हमने रिकॉर्डिंग चालू कर्ड तो यह मेरा माइक का बाइस की लाइन है यहां पर मुझे 2.8 या 1.8 वोल्टेज का रिए मिलने चाहिए तो आप देख सकते हैं यहां पर 0.04 वोल्टेज मिल ला है देखें मैंने हटाया जीरो हो गया मैं फिर से मल्टिमेटर दिखाऊंगा देखें 0.04 वोल्टेज जो की ना क पर हमको वोल्टेज बन नहीं रहे हैं जो की हमारा यह ओडियो का काम है तो हम इस ओडियो को हम रिप्लेस करेंगे और देखते हैं कि हमारा वोल्टेज बनता है कि नहीं बनता है देखें हमारी यहां पर पावर इसी निकल गई है मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह हमारा पावर प्लस कम ओडियो निकल गया है यहां पर अब यह बार हमेंसा दान रखेगा सही टेक्निशन वो है जो एंडलेस काम करें यहां पर देखें मैंने कंट्रीटी पर रखा हुगा है और मैं देखता हूं कि मायक की 22 की सप्लाई अंदर तक जा रही है कि नहीं जा रही है हलाकि रिडिंग मिल लगी है तो जा रही है जब कभी ओपन कंडिसन हो तो यहां में साथ चेक करना चाहिए इ तो दोस्तों मैं आपको एक खास बात पर बताना चाहता हूं यहां पर अभी मैंने आईसी निकाली हुई है और जिस तरह से जैसे मैं कंट्रीटी चेक कर रहा था आपने देखा होगा वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि अभी बहुत सारी जो लोग इस वीडियो देख देखा होगे मैंने आपर देखे बूर्णी ओपन करके रखा हुआ है तो यहां पर आपको माइक बाइस मनलब आपका बॉल्टेज बनता है और एक पॉजिटेटेव यह लाइन आपकी बताई हुई है जो कि यहां पर उन्होंने एक उम्पोडेंट भी सही बताया पर यहां पर अगर हम बात करें यहां उन्होंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है देखिए मैं आपको भी करना चाहता हूं कि अगर आप लोग एक सौटवेर पर डिपेंड होके अपना काम करेंगे तो नहीं सीख सकते दोस्तों प्रॉपर नॉलेज अगर आपको नहीं मिलेगी तो मु कभी होता ही नहीं और आप कोई दूसरी लाइंग के साथ स्वर्टिंग लादेते और आपका फॉन दैड हो जाता 102 परसन बता रहा हूं आपका फॉन टैड हो जाता तो देखिए क्यों देखिए यहां पर आपको दिखाते हैं यहां पर बॉर्ण्यून है यह वाले जो माई माइक बाइस के सप्लाई है यह देखिए माइक बाइस के सप्लाई है उसको यहां पर इसके शुरुवात एक दो तीन नंबर के पिन पर डाला है कि दिखरा होगा आपको और उसी के जस्ट बगल में एक दो यहां पर ग्रीन कलर की जो सप्लाई उन्होंने दिखाई है यह सप्लाई को उन्होंने यहां पर माइक का उन्होंने पॉजिटिव बताया हुआ है देखे मैं दिखा देता है यहां पर पेके ग्रीन कलर का पॉजिटिव है और इस कलर का बायस की लाइन है तो अगर मैं यहां की बात करूँ आपको तो देखे उन्होंने उनके हिसाब से ऐसा है कि यहां से एक एक दो तीन चाहती पाछाँवी लाइन पर आगर आप देखेंगे तो यहां से एक दो, तीन, चार, पाच, पाचवे नमबर पर पॉजिटिव है और छटवे और साथवे नमबर पर इनके हिसाब से 22 की लाइन है, तो चलिए चेक करते हैं, है की नहीं है, तो मैं कंटिनिटी मोड पर रखूँँगा, बीब की आवाज आपको सुनने को मिलेगी, इसकी बीब के बाद सोड़ी सी कम है, तो मैं मल्टिमेटर को इपाच चेंज करूँगा, अब मैं कनेक्शन को चेक करता हूँ, जब तक आप प्रॉपर डाइगराम पढ़ना नहीं सीखेंगे, दोस्तों सप्लाईयों का नॉलेज नहीं जानेंगे, आप डारेट ट्रेके नहीं जानेंगे, तब तक आप प्रॉपर काम नहीं कर पाएंगे, सिफ खाली एक सॉड़ प्रॉपर कर रहें, यह देखें, एक यह, अगर मैं इसकी बात करूँ, यहाँ पर, यह देखें, तेपे बॉर्णियों के साब से, मैं आपको दिखाता हूँ, यह देखें, पहली, दूसरी, तीसरी, चौती, पाच्वी, पाच्वी कर, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, सा देखें, यहाँ दिखाता हूँ, मैं दिखा हिए हो, एक, दो, तीन, चार, पाच, यह, दो, तीन, चार, पाज, चछे, साफ, इस पिन के साथ आपका बायसल की सप्लाई आने चाहिए, यह देखे, यह देखें, यहाँ से कोई वीप नहीं बजा रहा है, यह आप देख रहे एक दो तीन चाहर पाच पाच वे नमबर पर पीप आनी चाहिए लेकिए मैंने एक से लाइप पॉजिटीब लाइंप रखा हुआ है लेकिए बिल्कुल अलग अलग है कोई सॉटिंग नहीं है आपर एक दो तीन चाहर पाच यहां पर भी बीप नहीं आ रही है यहां पर मैंने यहां पर रखा बड़ इसके डाइग्राम के असाफ से अगर मैं बात करूं तो यहां पर यह है 56 यह देगे 56 देखिए नीचे की लाइन पर है एक दो तीन चाहर कि यह देखिक यह पॉजिटीव जब एद धर है और जो नीचेटिव है दोस्तों को उसके ओपार की लाइन पर एक दो की चाहर पाच चैथ जो नीचेव आ फार्ट शहर जो नीचेटिव है दोस्तों वह है 59 पर qa feeling मला एक डो तिन 4 मला इसके रइन पर यह यह होगा यह देखें यह बगल में यह निगेटिव है और यह पॉजिटिव है तो आप देखिए माइक का यहां दिखाए यह जड़ा देखें माइक का निगेटिव यह है और माइक का पॉजिटिव यह मन्दब यहां पर देखो, यह कटी वी लाइन देख रहे हो, एक छोड़ के, एक, दो, तीन, चार, यह आपका माइक का positive, यह आपका माइक का negative, और यह माइक का bias, और यहां अगर हम बोढ़नियों की बात करेंगे, दिखाए यह बोढ़नियों में, अगर हम बोर्णियों की बात करते हैं यहाँ पर हम को माइक का पॉसिटिब यह तो मेरा कहने का मतलब यह कि 100% किसी पर भी confidence रखना तो यह गलर बात है क्योंकि जब तक आप खुद नहीं सीखेंगे और आप सोचेगे कि मैं दुकान पर बैटा हूं बोर्णियों ले लूँगा आप तो सब मोबाल बन जाएंगे जलत है हमारे student को बोर्णियों जरूर प्रवाइड कराते है है बोर्णियों बहुत बैस्ट है हमारे सारे student लेते हैं क्योंकि उत्से सप्लाइयों का नौलेज अच्छा मिल जाता है पर हमारे student को हम पूरा डैग्राम पढ़ना और सिब एक मोबाल का नहीं और कोई पुराने का पुराने जमाने का मोबाल नहीं पढ़वाते है कि नोट नहीं को कोशस करते हैं कि लेटेस हेंड़ेट का डाग्राम उनको समझ में है आईसीय समझ में है अरे बोर्णियों खुद बना लेंगे आपने देखा होगा वीडियो अभी निव गजट नंगरी में हमारे चैनल पर हमारे वीडियो जिसमें स्ट्वेंट डाग्राम बना र आपका ये प्रोफेशनल काम आपसे कभी छूटने नहीं दूंगा ये वादा करता हूं उसके साथ आप अपने मार्केट में काफी नाम कमाऊगे और पैसे लिए तो चलिए दोस्तों अब हम यहां पर आइसी लगाते हैं आइसी को रिबॉल करेंगे और आइसी लगाएंग आइसी अब हमारी आइसी लग गई है अब हम फॉन को ओन करेंगे और इपा माइक को चालू करके देखेंगे हुए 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 है अब दोस्तों देखेंगे आप अब अन्हेंट अन्हें बटाव और रहा सहां हो चुका है वह हम रिकॉर्डिंगे बार चेक करते हैं हमारी यहां पर देखें आपको फ्रिक्वेंसी यहां पर दिखाई देरी होगी पल्स आपको दिखाई देरी होगी जो कि मैंने पहले बाता रही है पल्स नहीं दिखती है अच्छे पैसे कमाने हैं मैं देखें हम लोग यह नहीं बूलेंगे कि आप सीख जाएंगे तो आप कमा लेंगे और अगर आपको लगेगा कि यह बिजनस मतकारी का है यह आपको लगता है कि दस दिन में सीखकर आप 50 लागों कमा लेंगे तो गलत हैं आप चलिए देखते हैं कि हमारा यह सटसेसफुल हुआ की नहीं हुआ हलाकि हमारी पल्स बन गई थी यह हमारा वह है तो आपको फ्रिक्वेंसी यहां पर दिखाई देरी होगी और यहां आपने बनाया है रैडमी वाइन नोट फाइवे जिसको बोलते हैं उसका माइक जिसमें बेसिकली नॉर्मल कस्ट्रमर बनानी पाता उसके साथ हमने आपको एक फॉल्ट भी बताए कि किस तरह से बोर्णियों में कुछ मिस्प्रिंट हल्की से क्योंकि देखो बोर्णियों भी बनाया है तो मैनुवली बनाया गया है कोई बहुत इंजिनियर की टीम नहीं तो अगर आपको विश्वास करना है तो अगर आपको लगता है कि असर टेली कॉम बेस्ट है क्योंकि दोस्तों हर एक बड़ी कंपणिया हर एक बड़े ब्रांड के साथ अच्छी चीज़ों बुरी चीज़ों को नजर रखेंगे तो आप अपना भैतर भविस नहीं बना प होता है आप कॉल करें किसी इंस्टूट में तो देखें दस अजार कॉल आ जाएंगे पर इसदा डेली को में कॉल करेंगे कि यहां आपको हमारी जरूत होनी चाहिए हमको आपकी नहीं सो दोस्तों कि आपको मेरी बात समझ में आयो कि पॉजिटिवनेस के साथ देखो दस अ हरे को खुछ रखना पॉसिबल नहीं है आपके घर में आपके कुछ लोग आपसे दुखी होएंगे क्या होता है दोस्तों बहुत लोग यहां पर उनको सोच कर आते हैं कि यह तो बहुत आसान होगा बहुत असान होगा पर जब लगता है क्या रिपी मैनत करनी है लोगों को जानते होएंगे जो हर दिन हर घरी एक बिजनस को चेंज करते हैं तो यह बिजनस उनके लिए ही नहीं तो बिसिकली अभी भी हम कोशिश करते हैं कि फिल्टर लगा कि हमारे जितने स्टुडेंट फिल्टर के साथ में आया है जो आपना कैडियर बनाना चाते है उसके साथ आए कोई ऐसा कोई स्टुडेंट ना आ जाए तो किसी दूसरे बिजनस को देख रहा है उनको लगे रातो रात आप चमतकारी बन जाएंगे और रातो रात आप बहुत सारे पैसे कमाने लग जाएंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो अगर आप प्टिकलर किसी वीडियो को देखकर आप हमसे बोलते हैं कि सर यह क्या है तो आप हमारे 10,000 वीडियो देखे और अगर आपको देखना है कि क्या चलना है हमारे इंस्टूट में तो फेस्टूट में जाए और कल का लाइब सेक्शन देखे कि कल क्या चलना था आज का लाइब सेक्शन देख और आपका carrier बनाऊंगा और जिन्दी की आपके साथ जुड़ा रहा हूंगा दूस्तों यहाँ पर आज हम EMC change आपको solution दिखा रहे हैं कौन-कौन यहाँ पर EMC change कर लेगा बर सिर्फ Note 6 Pro की बात नहीं कर रहे हैं अभी हम जो कर रहे हैं वो Note 5 Pro की बात कर रहे हैं यह उसके अलावा भी आप लोग कर सकते हैं की नहीं कर सकते हैं अभी हमारे को देख करी में आपर दिमाग में डाल देता हूं इन स्टूरेंट को अपना पर्सनल गिप देना है मेरे बाई अलग से एक गिप तुमें अलग दूँगा और वो कसम से अल्टिमेट होगा जो अभी दिमाग में रख लो अभी भी टाइम है बेसी के लिए टाइमिंग बता हूं आपर कितने बज़े के कितने बज़े हैं इंडिया का नमावारी इंडि